यहाँ पे, और बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। एक कमेंट से शुरुआत करना चाहूँगा कि अभय बगवे साहब ने पूछा है, सर कब बनाएंगे video on ICICI Lombard weightings? तो काफ़ी दिनों से कई दफ़े इन्होंने मुझसे पूछा, तो चलिए मैं बना देता हूँ। हालांकि मैं सभी लोगों के जिनके रिकमेंडेशंस आती हैं और जिनके स्टॉक्स वन बाय वन करके या हमारे चैनल पे नहीं बने होते तो मैं ज़रूर बनाता हूँ। पूरी कोशिश रहती है क्योंकि थोड़ा रिसर्च करने में और डेटा देखने में समय लग जाता है। तो चलिए आज हम ICICI lombard के स्टॉक के बारे में बात करेंगे, कंपनी के बारे में बात करेंगे। पहले यह समझना ज़रूरी है कि अगर हम लंबे समय के निवेशक हैं, पाँच से दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल, तो एक बहुत ही अच्छी खबर ये भी रहेगी हमारे लिए कि जो इंश्योरेंस कंपनियां हैं, तो अभी हमारे भारत में बहुत कम लोग इंश्योर्ड हैं, या फिर जो लोग कंटेम्प्रेरी या जो लोग कंजर्वेटिव हैं या जो रूढ़िवादी हैं, जो ऑलरेडी पुरानी जैसे एल आई सी वगैरह है। अब एक और चलन शुरू हुआ है, जैसे कि फॉरेन में होता है टर्म इंश्योरेंस, जिनके पास बहुत सारी धनराशि नहीं है महीने में पे करने के लिए, लेकिन वो अपने आप को अगर इंश्योर्ड करना चाहते हैं तो एक छोटी अमाउंट से, और आपने सुना होगा टीवी पे कई एड्स भी देखे होंगे कि चार सौ निन्यानवे या पाँच सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से और आपको एक करोड़ तक का कवर मिलता है। तो इस तरीके से भी इंश्योरेंस में जब जैसे जैसे लोग जागरूक होते जाएंगे, अपने आप को इंश्योर करना चाहेंगे, चाहे हेल्थ इंश्योरेंस से हो, चाहे एक्सीडेंटल से हो, चाहे अलग-अलग जो भी पॉलिसी लेना चाहें, तो यहाँ पे हम ICICI Lombard general insurance limited की बात कर रहे हैं। Is one of the largest private sector general insurance company in India, offering insurance coverage for motor, health insurance, travel insurance, home insurance, students travel and more. तो ये जो आने वाला समय है, पाँच से दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, अभी इस सेक्टर में बूम नहीं आया और मुझे लगता है कि जो लोग भी इसमें निवेश करना चाहें लंबे समय के लिए, जो भी स्टॉक्स हों, जो भी कंपनियां हों, उन पे ज़रूर आप बने रहें लंबे समय के लिए, तो आपको अच्छा रिटर्न भी मिल सकता है। अगर हम ICICI lombard के प्रोडक्ट्स में कुछ बेसिक देखें तो मोटर इंश्योरेंस देख ही चुके हैं, car insurance, two wheeler insurance, health insurance, complete health insurance, health booster, personal accident insurance, international travel insurance, home insurance, marine insurance, NRI insurance services, <clears throat> business insurance, third party insurance, crop insurance, इस प्रकार के इनके प्रोडक्ट्स हैं। और सो जनरल इंश्योरेंस कंपनी है और हम इसके कुछ डेटा भी देखेंगे कि किस प्रकार के आज के भाव पे ट्रेड। आज तो मार्केट बंद है, आज नौ जून है और जो फ्राइडे को लास्ट क्लोजिंग सात जून दो हज़ार उन्नीस को थी, इसकी ग्यारह सौ छियानवे रुपये।
और साल का लो है छः सौ अड़तीस रुपये और हाई था बारह सौ तिरासी, जो कि अपने हाई के आसपास ही है, बहुत ज़्यादा नीचे नहीं है। और अगर हम यहाँ पे टू इयर्स का देख लेते हैं चार्ट, तो देखिए मुझे डेढ़ साल पहले करीब सितंबर सत्रह में लिस्ट हुई है और लिस्टिंग के समय इसका प्राइस साढ़े छः सौ के आसपास था और आज हाई बारह सौ चवालीस के नीचे चल रहा है, तो यानी कि साल में डेढ़ साल डेढ़ साल में अच्छा मुनाफा इसने बना के दिया है। <clears throat> मार्केट कैपिटल है चौवन हज़ार तीन सौ सैंतीस सड़सठ करोड़ की और एक large cap company obviously. Earning per share है तेईस रुपये, पी है फिफ्टी वन पॉइंट एट टू की और इंडस्ट्री पी है फोर्टी नाइन पॉइंट सेवन टू की। बुक वैल्यू है वन वन एट की और प्राइस टू बुक है टेन पॉइंट ज़ीरो सेवन की। डिलीवरी कितनी ज़बरदस्त है, कितने शानदार है, seventy two point three seven percent और फेस वैल्यू दस की है। और हम यहाँ के अगर फाइनेंशियल देखते हैं तो देखिए हम यहाँ कुछ क्वार्टर्स हैं, जैसे जून अठारह से सितंबर अठारह, दिसंबर अठारह और क्यू फोर के मार्च अठारह। तो जहाँ नेट सेल्स में जून अठारह में तीन सौ उनतीस करोड़ थी, वहीं सितंबर अठारह में तीन सौ अट्ठाईस करोड़ की रह गई और दिसंबर अठारह में दो सौ छिहत्तर करोड़ की और मार्च उन्नीस में दो सौ छियानवे करोड़ की। यानी कि जो क्वार्टर के रिजल्ट्स आए हैं उसमें भी खैर नेट सेल्स में बढ़ा था, लेकिन जून से अगर हम कंपेयर कर रहे हैं तो यहाँ पे डाउन साइड है। उसी प्रकार नेट प्रॉफिट में अगर हम देखते हैं, जून अठारह में दो सौ नवासी करोड़ का जहां प्रॉफिट था, वहीं सितंबर अठारह में हो गया दो सौ तिरानवे करोड़ बढ़ के और दिसंबर अठारह में दो सौ उनतालीस करोड़ डाउन साइड है और मार्च उन्नीस में भी अगेन डाउन साइड है, दो सौ सत्ताईस करोड़ की रह गई। टोटल जो इनके पास डेट, खैर डेट बहुत कम है, कोई बात नहीं। और शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर हम चलते हैं तो प्रमोटर्स के पास है fifty five point eight seven percent की होल्डिंग है और F I Is and D I Is हैं forty four point one three percent की। इस प्रकार यहाँ पे देखिए म्यूचुअल फंड्स होल्डिंग जो इस कंपनी पे बना के रखी हैं, Reliance large capital fund, Motilal Oswal, S B I blue chip, Motilal Oswal multi cap fund direct plan. तो हमने बेसिक देख ली, अब हम रिटर्न दिखाते हैं आपको कि इन्होंने आ, क्योंकि एक साल से ही इनके रिटर्न के डेटा उपलब्ध है, क्योंकि डेढ़ साल पहले ही लिस्ट हुई है दो हज़ार सत्रह में, तो एक साल में ज़बरदस्त sixty three point eight six percent के रिटर्न है और ईयर टिल डेट thirty eight point two one percent की रिटर्न है और सिक्स मंथ में भी थर्टी सिक्स परसेंट ज़बरदस्त रिटर्न है। तीन महीने में पच्चीस परसेंट से ज़्यादा की रिटर्न है, एक मंथ में चौदह परसेंट और वन वीक में टू परसेंट, वन डे में भी वन पॉइंट एट थ्री परसेंट की अपसाइड है।
तो फ्रेंड्स अभी आप समझ गए होंगे कि बेसिकली ये एक ICICI Lombard general insurance insurance company जिसका अभी सेक्टर अभी इसका बूम नहीं आया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर इसमें हम लंबे समय के लिए निवेश करते हैं, चाहे आपके H D H D F C standard life हो या फिर I C I C I Lombard हो या और भी कुछ ऐसे इनकी जो कंपनियां हैं, तो उनमें मुझे लगता है कि जिस पूरे सेक्टर में जब ज़बरदस्त बूम आएगा, जब लोग जागरूक हो गए, अपने आप को इंश्योर करना चाहेंगे, तो ये काफ़ी कंपनियां मुनाफे में रहेंगी और सबका जितना भी अच्छी अच्छी कंपनियां हैं उनका प्रीमियम ऑब्वियसली बढ़ेगा, तो अच्छा रिटर्न मिलने की संभावना है। फिर भी अगर आप इस सेक्टर में या इस, इस कंपनी में निवेश करना चाहते हैं तो ज़रूर आप अपनी रिसर्च भी करें और बेसिक चीज़ें जानें कि हमें ऐसे कौन से सेक्टर में पैसे लगाने चाहिए जो आने वाले समय में हमें पाँच दस सालों में ज़बरदस्त रिटर्न जिनसे मिल सके। तो मुझे लगता है कि आ, आ, ये जो जनरल इंश्योरेंस जो इंश्योरेंस कंपनियां हैं इनमें भी आने वाला समय इन्हीं का है और ये ऑब्वियसली बैंक से रिलेटेड भी है, तो बैंक्स का भी आने वाला समय है क्योंकि बैंक से ही सारी इंडस्ट्रीज संबंधित होती हैं। हम इंसान भी बैंक से ही लेन देन करते हैं, चाहे लोन हो, चाहे हमें अपनी सेविंग अकाउंट हो, चाहे करंट अकाउंट हो और चाहे इंश्योरेंस हो। तो बस ज़्यादा नहीं बोलूँगा मैं, आज इसी icici lombard के बारे में बताना था और मैं तो इसमें बिल्कुल भी चाहूँगा कि आप लोग चाहें थोड़ा-थोड़ा करके निवेश करें अच्छी कंपनी देख के, और थोड़ा सा इनके अभी फ़िलहाल क्वार्टर के रिजल्ट्स या फिर एनुअल रिजल्ट्स भी उतने बेहतरीन नहीं आए थे, लेकिन आने वाले समय में जैसे जैसे धीरे धीरे इनकी नेट सेल्स बढ़ेगी, नेट प्रॉफिट बढ़ेगा, क्योंकि इनके पीछे जो इनकी मदर कंपनीज़ हैं, जिन छत्र छाया है जिनके ICICI bank है, तो ऑब्वियसली अच्छा कंपनी अच्छा रिटर्न दे सकती है भविष्य में जैसे जैसे इनका व्यापार बढ़ेगा। चलिए मैं अपना वीडियो यहीं वाइंड अप करता हूँ। Thank you for watching this video.